नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 20 April 2024 daily India current affairs का। थोड़ा निजी कारण होने के कारण साथियों सेशन को है जो जल्दी रिकॉर्ड करना पड़ा है, तो एक या दो क्वेश्चन जो अपडेटेड नहीं होंगे वो अपने कल देख लेंगे। मेरा प्रयास है फिर भी साथियों जितने भी अपडेटेड क्वेश्चन इस समय बने थे वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। यह प्रयास साथियों आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मैं साथियों आपकी पंद्रह मिनट लेता हूं, उससे बाहर आपका India Current Affairs का क्वेश्चन जाएगा नहीं। जो प्रूफ वीडियो डाल रखा है वो आप जरूर चेक कीजिएगा, उससे आपको ये पता लग जाएगा कि जो पंद्रह मिनट की क्लास होती है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर Current Affairs के लिए एक घंटे का समय दीजिएगा तो वो आपका समय है जो काफ़ी खराब होने जा रहा है। ये चीज़ें अपने को सोचनी होगी। सेशन की शुरुआत के अंदर साथियों तीन महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे अपने India Current Affairs के जनवरी, फरवरी व मार्च के जो इंपॉर्टेंट बनने हैं। उसके बाद साथियों अपने डेली है जो सेशन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखते हैं। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए जो किसे दिया गया है। आपसे पूछा है कि इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए किसे दिया गया है, तो आंसर हो जाएगा साथियों इसरो को दिया गया है। इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए है जो किसे दिया गया, तो आंसर हो जाएगा साथियों इसरो को दिया गया। इसरो, डीआरडीओ और भारतीय सेना, ये तीन महत्वपूर्ण टॉपिक हैं साथियों। इनसे प्रत्येक प्रतियोगिता परीक्षा चाहे वो किसी स्टेट की हो जिसके अंदर India Current Affairs पूछा जाता है, एक या दो क्वेश्चन आपको कंफर्म वहां से देखने को मिलते हैं। किसको दिया गया तो आंसर हो जाएगा इसरो को। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने प्रदान किया है यह पुरस्कार। इसरो के अध्यक्ष सोमनाथ और चंद्रयान थ्री के निर्देशक पी विर्थुवेल ने प्राप्त किया। जलवायु योद्धा अरुण कृष्णामूर्ति और सालू रमदा थिमका को भी दिया गया। यानी साथियों जो इंडियन ऑफ द ईयर पुरस्कार है वो अलग अलग श्रेणी में दिए जाते हैं। उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए साथियों किसे दिया गया तो आंसर हो जाएगा इसरो को दिया गया। इसके अलावा साथियों जलवायु योद्धा श्रेणी के अंदर है जो अरुण कृष्णमूर्ति और सालू रमदा को है जो दिया गया था, ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि हाल ही में डीआरडीओ ने न्यू जनरेशन आकाश मिसाइल का है जो सफल परीक्षण है कहां पर किया है। आपसे पूछा है कि हाल ही के अंदर डीआरडीओ ने साथियों न्यू जनरेशन आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण है कहां किया है, तो चांदीपुर ओडिशा के अंदर किया है। ये भी इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। यह मिसाइल एक मध्यम दूरी व सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये जो मिसाइल है एक मध्यम दूरी व सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और उसका सफल परीक्षण है जो साथियों डीआरडीओ के द्वारा कहां पर किया गया है, ओडिशा के अंदर चांदीपुर ओडिशा में किया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नौवें शीतकालीन खेलों का शुभंकर क्या है, तो बिन बिन और नीनी इसके शुभंकर हैं। ये अपने को याद रखना है कि नौवें शीतकालीन खेलों का शुभंकर क्या था, तो बिन बिन और नीनी साथियों इसके जो शुभंकर थे। ये चीजें अपने को यहाँ से याद रखनी है। इसका जो स्लोगन था वो था dream of winter love among Asia.
तो साथियों ये थे अपने रिवीजन के क्वेश्चन। अब अपने साथियों सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि देश के नए नौसेना प्रमुख कौन होंगे और कंफर्म साथियों आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आपसे पूछा है कि देश के नए नौसेना प्रमुख कौन होंगे, तो आंसर हो जाएगा साथियों दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं जो साथियों अपने नौसेना के नए प्रमुख होंगे। इनको साथियों 30 अप्रैल के बाद है जो पदभार दिया जाएगा। साथियों निवर्तमान नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल आर हरिकुमार जी हैं और जिनका कार्यकाल साथियों 30 अप्रैल को पूरा हो रहा है, यानी 30 अप्रैल के बाद साथियों दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं जो भारतीय नौसेना के प्रमुख बनने जा रहे हैं। ये अपने को याद रखना है। वाइस एडमिरल त्रिपाठी अभी नौसेना के उप प्रमुख हैं। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि सरकार ने अभी नौसेना के उप प्रमुख के रूप में कार्यरत वाइस एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी को है जो 30 अप्रैल की दोपहर से नौसेना का अगला प्रमुख है जो नियुक्त किया है। तो कन्फर्म है कि आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि स्काई ट्रैक्स द्वारा आपसे पूछा गया है कि हाल ही के अंदर साथियों स्काई ट्रैक्स के द्वारा भारत और दक्षिणी एशिया में सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट स्टाफ 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर हो जाएगा हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड को। स्काई ट्रैक्स द्वारा भारत और दक्षिणी एशिया में सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट स्टाफ 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर हो जाएगा साथियों हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड को। हैदराबाद हवाई अड्डे ने भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा स्टाफ का पुरस्कार जीता। हैदराबाद राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जिसमें जिसे जीएमआर हैदराबाद हवाई अड्डे के रूप में भी जाना जाता है। 17 अप्रैल को साथियों स्काई ट्रैक्स और भारत और दक्षिणी एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार है जो जीता है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहने वाला है कि हाल ही के अंदर भारत और दक्षिणी एशिया में सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट स्टाफ 2024 किसने पुरस्कार जीता? तो आंसर हो जाएगा साथियों आपका हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के द्वारा जीता गया है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है just a missionary notes from my life and career किसका संस्मरण है? इंपॉर्टेंट है साथियों। आपसे पूछा है just a missionary notes from my life and career किसका संस्मरण है? तो आंसर हो जाएगा दुवरी सुब्बा राव। ये कौन है? तो साथियों ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं। तो साथियों इनकी ये पुस्तक है दुवरी सुब्बा राव की, कौन सी? Just a missionary notes from my life and career. इसमें साथियों भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर दुवरी सुब्बा राव का संस्मरण है जो आरबीआई और सरकार के बीच जो तनाव हुआ था उसको उजागर करता है। तो चर्चा में है कंफर्म साथियों ये क्वेश्चन आपसे पूछने लायक है और पूछा जा सकता है कि इसमें साथियों जो सरकार और आरबीआई के बीच तनाव हुआ था उसके अंदर जो प्रकाश डाला गया है तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसका लेखक आपको याद रखना है दूरी सुब्बा राव इसके लेखक हैं, यानी इनका ये क्या है संस्मरण है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2024 है जो किसने जारी की है। आपसे पूछा है कि वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2024 किसने जारी की, तो आंसर हो जाएगा यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के द्वारा साथियों इसको जारी किया गया है। भारत की लेटेस्ट जनसंख्या को लेकर साथियों यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड यानी यूएनएफपी की रिपोर्ट आई है, जिसके अनुसार साथियों यानी इसको हिंदी में अगर आपसे पूछे तो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की रिपोर्ट में बताया कि जो भारत की आबादी है साथियों वो 144 करोड़ पहुंच गई है। जो भारत की आबादी है वो कितनी, 144 करोड़ के आसपास पहुंच गई है। ये इसके अंदर बताया गया है कि भारत के अंदर साथियों जो आबादी है वो 144 करोड़ के पास पहुंच गई है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की विश्व जनसंख्या स्थिति 2024 रिपोर्ट से ये पता चला है कि जो भारत की जनसंख्या साथियों 77 वर्ष में दुगनी होने का अनुमान है, यानी कितने 77 वर्ष के अंदर साथियों दुगनी होने का अनुमान इसके अंदर बताया गया है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा कि हाल ही के अंदर वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2024 है जो किसने जारी की है, तो आंसर होगा यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। इसके अलावा भारत की जो आबादी है साथियों वो लगभग 144 करोड़ है जो पहुंच गई है, ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि डीआरडीओ ने कहां पर पहले इंटरनेशनल वर्कशॉप का आयोजन किया है। आपसे पूछा है कि डीआरडीओ ने कहां पर पहले इंटरनेशनल वर्कशॉप का आयोजन किया है, तो आंसर हो जाएगा साथियों बेंगलुरु में। कहां पर किया है? बेंगलुरु के अंदर साथियों पहले वर्कशॉप का आयोजन है जो डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। एक्सोस्केलेटन के लिए उभरती प्रौद्योगिकी और चुनौतियों पर पहली अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला साथियों 16 से 17 2024 तक बेंगलुरु में आयोजित की गई। कार्यशाला का आयोजन रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की रक्षा जैव इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रोमेडिकल प्रयोगशाला के द्वारा है जो किया गया। तो कहां पर किया गया साथियों? तो आंसर हो जाएगा बेंगलुरु के अंदर किया गया साथियों। किसके द्वारा साथियों? कार्यशाला का आयोजन रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ और साथियों डीआरडीओ की रक्षा जैव इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रोमेडिकल प्रयोगशाला के द्वारा है जो इसका साथियों आयोजन है जो किया गया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, 16 व 17 दो दिन इसका साथियों आयोजन है जो बेंगलुरु के अंदर किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा कि हाल ही में चर्चा में जी ए आई बी एस थ्री क्या है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है कि हाल ही में चर्चा में जी ए आई बी एस थ्री क्या है। तो साथियों ये एक ब्लैक होल है। जी ए आई बी एस थ्री पृथ्वी से केवल 2000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है, जो इसे हमारे ग्रह का अब तक का खोजा गया दूसरा सबसे निकटतम ब्लैक होल माना गया है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के गया अंतरिक्ष दूरबीन के द्वारा लिए गए अवलोकन के माध्यम से खोज करता समय खगोलवादियों ने जो ब्लैक होल की खोज है जो की है। तो ये इंपॉर्टेंट साथियों आपके लिए रहने वाला है कि हाल ही के अंदर चर्चा में जी ए आई बी एस थ्री क्या है, तो ये ब्लैक होल है साथियों, और जो ये ब्लैक होल है जो 200 प्रकाश वर्ष की दूरी पर, यानी पृथ्वी से केवल 2000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। और इसको साथियों खोजा किसके द्वारा गया है? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के साथियों जो हाल ही के अंदर चर्चा में थी गया अंतरिक्ष दूरबीन, उसके अवलोकन के बाद ये पता है जो चला है। ये चीजें अपने को याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि वाणिज्य विभाग के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत का इलेक्ट्रॉनिक निर्यात कितना था, यानी साथियों 2023-24 के अंदर है जो भारत ने साथियों कितना इलेक्ट्रॉनिक निर्यात किया था, तो आंसर हो जाएगा साथियों उनतीस पॉइंट बारह बिलियन डॉलर का किया है, उनतीस पॉइंट बारह बिलियन डॉलर का किया है। भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग ने निर्यात में उल्लेखनीय वृद्धि का अनुभव किया है, जो वित्त वर्ष 2023-24 में उनतीस पॉइंट बारह बिलियन डॉलर तक पहुंच गया, जो पिछले वर्ष की तुलना में साथियों तेईस पॉइंट छह की पर्याप्त वृद्धि है। और इसके अंदर साथियों सबसे ज्यादा है जो संयुक्त अरब संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ हुआ है, संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ हुआ है, ये अपने को याद रखना है। तो साथियों कितना उनतीस पॉइंट बारह बिलियन डॉलर का हुआ है। और इसके अंदर साथियों जो ये भी बताया गया है कि जो पिछले वर्ष की तुलना में तेईस पॉइंट छह की पर्याप्त वृद्धि इसके अंदर हुई है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में किस आईआईटी ने पहियों पर भारत की पहली चिकित्सा उपकरण आसांकन सुविधा शुरू किया है? लिख लो, छपेगा। क्या लिखना है? लिखना है छपेगा। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में साथियों आपसे पूछा जाएगा कि हाल ही में किस आईआईटी ने पहियों पर भारत की पहली चिकित्सा उपकरण आसांकन सुविधा शुरू की है, तो आईआईटी मद्रास के द्वारा। भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान आईआईटी मद्रास ने सो ने साथियों हाल ही के अंदर है जो पहियों पर भारत की पहली चिकित्सा उपकरण आसांकन सुविधा शुरू की है। यह पहल संयुक्त राष्ट्रीय सतत विकास लक्ष्य है जो साथियों उसको बढ़ावा देती है, यानी प्रत्येक व्यक्ति तक है जो स्वास्थ्य की जो भी सुविधा है वो पहुंचनी चाहिए, उसका यही टारगेट है। और कहां पर आईआईटी मद्रास के द्वारा साथियों शुरू किया गया है, तो अपने लिए मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन रहने वाला है, यानी प्रत्येक व्यक्ति को जो स्वास्थ्य की मूलभूत आधारभूत सुविधाएं हैं जिसको मिलनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ब्रह्मा कुमार को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। आपसे पूछा गया है कि ब्रह्मा कुमार को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है, तो आंसर हो जाएगा जिम्बाब्वे। कहां पर किया गया है? जिम्बाब्वे के अंदर साथियों अगला राजदूत है जो नियुक्त किया गया है। विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव ब्रह्मा कुमार को साथियों जिम्बाब्वे में भारत का अगला राजदूत है जो नियुक्त किया गया है। जिम्बाब्वे हाल ही के अंदर साथियों चर्चा में था, यहाँ पे आपातकाल भी लगा था, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। पूछा जा सकता है कि जिम्बाब्वे में भारत का राजदूत है जो हाल ही के अंदर किसे नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारतीय वायुसेना, भारतीय वायुसेना है साथियों, यहाँ भारतीय वायुसेना का सी सत्रह ग्लोबल मास्टर परिवहन विमान ब्रह्मोस मिसाइल की निर्यात की पहली खेप लेकर है जो कहाँ पहुंचा? तो आंसर हो जाएगा फिलीपींस। कहाँ पर पहुंचा है? आंसर हो जाएगा साथियों फिलीपींस के अंदर पहुंचा है। इंपॉर्टेंट साथियों रहेगा। कहां पर पहुंचा है? तो फिलीपींस के अंदर पहुंचा है। वर्ष 2022 में दोनों देशों के बीच साथियों सैंतीस पॉइंट पाँच करोड़ अमेरिकी डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। तो इंपॉर्टेंट है कि हाल ही के अंदर भारतीय वायुसेना का सी सत्रह ग्लोबल मास्टर परिवहन विमान ब्रह्मोस मिसाइल के निर्यात की पहली खेप लेकर कहां पहुंचा? फिलीपींस है जो पहुंचा। और 2022 के अंदर साथियों दोनों के बीच एग्रीमेंट हुआ था, चीन और फिलीपींस के बीच में। साथियों आपको ही पता है क्या रिश्ता चल रहा है। तो ये इस समय अगर भारत के द्वारा इन्हें साथियों हथियार है जो सौंपे गए हैं तो दोनों देशों पर भारत और चीन के बीच भी इस चीज का असर है आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में कहाँ Tagore on the Padma boat का आयोजन है जो किया गया है। आपसे पूछा है कि हाल ही में कहाँ Tagore on the Padma boat का आयोजन किया गया? तो बांग्लादेश के अंदर। बांग्लादेश के रविंद्र कुत्थीबाड़ी में साथियों Tagore on the Padma boat पर संगीत में नृत्य कार्यक्रम आयोजित किया गया। इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र भारतीय उच्चायोग ढाका में पुरातत्व विभाग जनावादी गणराज्य बांग्लादेश के सहयोग से साथियों पद्मा नदी के तट पर कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर की स्मृति में इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया। तो इंपॉर्टेंट रहेगा रविंद्रनाथ टैगोर जी की स्मृति में साथियों हाल ही के अंदर Tagore on the Padma boat का आयोजन कहां पर किया गया? तो आंसर हो जाएगा बांग्लादेश के अंदर किया गया। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में देश के सबसे पुराने फाइटर पायलट जिनका निधन हो गया है, देश के सबसे पुराने फाइटर पायलट जिनका निधन हो गया तो दिलीप सिंह जी थे साथियों। भारतीय वायुसेना के सबसे बुजुर्ग और पूर्व पायलट स्क्वाड्रन लीडर सेवानिवृत्त दिलीप सिंह जी का है जो हाल ही के अंदर साथियों निधन हो गया। वह द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारतीय वायुसेना में शामिल हुए थे और उनकी उम्र 103 साल थी और उत्तराखंड के रुद्रपुर में उनका है जो साथियों हाल ही के अंदर निधन है जो हो गया है। ये अपने को थोड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन है, अपने को दिमाग में रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस राज्य की तिरंगा बर्फी और ढलुआ मूर्ति को है जो जीआई टैग मिला है, कि किस राज्य की तिरंगा बर्फी और ढलुआ मूर्ति को जीआई टैग मिला है? तो यूपी के हैं साथियों, इसको जीआई टैग हाल ही के अंदर मिला है। जो स्वतंत्रता आंदोलन था साथियों उसमें इसको जो तिरंगा बर्फी है उसको साथियों एक संदेश वाहक के रूप में काम में लिया जाता था। इनके साथियों अब प्रदेश स्तर पर जीआई उत्पादों की संख्या है जो यूपी के अंदर पिचहत्तर हो गई है। इसमें अट्ठावन तो है हस्तशिल्प और सत्रह कृषि एवं खाद्य उत्पाद है। ये किसी राज्य के नाम सर्वाधिक जीआई टैग का रिकॉर्ड हो गया है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा कि हाल ही में अंतरिक्ष में पहली बार युद्ध अभ्यास मिशन विक्टस आयोजित करने की घोषणा है जो किसके द्वारा की गई है? अंतरिक्ष में पहली बार युद्ध अभ्यास मिशन है कौन सा विक्टस आयोजित करने की घोषणा किसने की है? तो यूएसए के द्वारा साथियों की गई है। किसके द्वारा? यूएसए के द्वारा की गई है। अमेरिका स्पेस सिस्टम कमांड द्वारा हाल ही में की गई ये घोषणा के अनुसार स्पेस फोर्स ने अपने मिशन कोडनेम विक्टस हेज के लिए दो निजी अंतरिक्ष कंपनियों के साथ अनुबंध किया है। और साथियों जो ये अभ्यास है वो 2025 के अंदर आयोजित हो सकता है। इस प्रकार की जानकारी है जो निकल कर सामने आ रही है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हाल ही में बिस्किट यात्रा महोत्सव 2024 से कहाँ आयोजित हुआ? तो नेपाल के अंदर साथियों ये आयोजित हुआ था। बिस्किट यात्रा महोत्सव नेपाल के अंदर आठ दिवसीय साथियों ये प्रोग्राम होता है। कितने दिवसीय? आठ दिवसीय ये प्रोग्राम होता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि जॉर्जिया में आयोजित तेरहवीं यूरोपीय ओलंपियाड मैथ ओलंपियाड के अंदर साथियों भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो चार पदक जीते हैं, जिसमें दो रजत हैं और दो सिल्वर हैं। जॉर्जिया में आयोजित तेरहवीं यूरोपीय मैथमेटिक्स ओलंपियाड 2024 के अंदर भारत ने कितने? तो साथियों चार पदक जीते थे, जिसमें दो रजत और दो सिल्वर थे। इसके अलावा साथियों टाइम मैगजीन की द सौ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ 2024 की लिस्ट में ओटिस के अलावा साथियों आइकॉन्स, टाइटन्स, लीडर्स, इन्वेस्टर्स और पायनियर्स के क्षेत्र में प्रभावशाली लोगों को जगह दी गई। इस लिस्ट में साथियों आलिया भट्ट, देव पटेल, दुआ लिपा के अलावा पहलवान साक्षी मलिक, बिजनेसमैन अजय बंगा, जिगर शाह, अस्मा खान, प्रियावदा नटराजन जैसे शख्सियत को इसके अंदर शामिल है जो किया गया था। और साथियों इस सेशन के अंदर जितने महत्वपूर्ण प्रश्न बने थे वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। कुछ निजी कारण के सा-, कारण साथियों जो सेशन है उसको जल्दी रिकॉर्ड करना पड़ा है। जैसे ही अगर कोई एक दो अपडेट रह जाती है तो वो मैं कल आपके साथ शेयर कर दूंगा। सेशन पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी कंटेंट के लिए जरूर फॉलो कीजिएगा Infusion Notes को और टेलीग्राम पर।